जय हिंद दोस्तों, welcome to IAS with HariMohan. दोस्तों, अभी एक बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ चैनल न्यूज़ चल रही है। न्यूज़ क्या है कि Ajit Doval Saudi Arabia गए और Saudi Arabia जाने के बाद यूट्यूब चैनल्स के ऊपर खासकर और बहुत से न्यूज़ चैनल्स के ऊपर भी बात शुरू हुई कि POK पर कब्जे का धासू Plan तैयार है, यानी अगले कुछ दिन के अंदर POK पर कब्जा हो जाएगा। और बस ये डिसाइड करने गए हैं कि भाई साहब आप कितना लोगे और आप कितना लोगे और आप कितना लोगे। देखो भाई, this is geopolitics. दुनिया का हर देश अपनी पॉलिटिकल माइलेज या यूं कहें अपने इंटरेस्ट्स को मैनेज करके ही आगे बढ़ता है। वो कैलकुलेट करता है कि किसी भी मामले में नफ़ा कितना है और नुकसान कितना है, और कृपया करके सामने वाले को इतना बड़ा बेवकूफ़ और खुद को जेम्स बॉन्ड का बाप ना समझे और अपनी आप को या अपनी कंट्री को इतना बड़ा इंटेलिजेंट और शाना ना समझे, जैसे साउथ की फिल्मों में हम देखते हैं कि फिल्म में केवल और केवल हीरो ही इंटेलिजेंट होता है, बाकी तो निरे गधे और मूर्ख होते हैं, जैसे साउथ की फिल्मों में दिखाते हैं। वो सबको इतनी आसानी से बेवकूफ़ बना जाता है, इतनी आसानी से बेवकूफ़ बना जाता है जैसे बड़े से बड़ा आदमी केवल और केवल बेवकूफ़ पैदा हुआ था। देखो यार, ये एक बात समझिए, रियलिटी है ये कि Ajit Doval साहब Saudi Arabia गए हैं, बिल्कुल सही बात है। वहां पर अमेरिका भी आया हुआ है, बिल्कुल सही बात है। यूएई के रिप्रेजेंटेटिव्स भी हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन इसका मतलब ये कभी नहीं है जैसा कि ये न्यूज़ चैनल्स और यूट्यूबर्स निकाल रहे हैं कि POK पर के पर कब्जे की तैयारी है। धारा 370 इंडिया ने जिस तरीके से हटाई और जिस तरीके से तैयारियां शुरू हुई या दुनिया का रिएक्शन आया, दुनिया एक चीज़ समझ गया कि अब इंडिया को अब दोबारा से इग्नोर नहीं करने वाले, इतना ज़्यादा आसानी से इंडिया को माइलेज नहीं लेने देने वाले। और क्या POK पर कब्जा इतना आसान है कि जैसे POK जो है वो रेवड़ियों के भाव बिक रहा है और पाकिस्तान उसकी बोली लगा रहा है कि डेढ़ सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो, और इंडिया सोने की थैली ले जाके पाकिस्तान को पकड़ाएगा और पाकिस्तान POK तुम्हें दे देगा। अगर इतना बेवकूफ़ पाकिस्तान को समझ रही हैं, इतना स्टूपिड या इडियट या कुछ भी कहें चाइना को समझ रही हैं, और इतने ज़्यादा डफर जो है वो क्या कहते हैं अमेरिका या अरब कंट्रीज को समझ रहे हैं, तो आपके ऊपर ऐसी शब्द लागू होते हैं या यूट्यूब चैनलों के उन लोगों पे लागू होते हैं जो Ajit Doval साहब के सऊदी अरेबिया दौरे को POK से जोड़कर देख रहे हैं। कृपया ऐसा ना करें, मेरा अपना ओपिनियन है, सुन लीजिए। देखो यार, ये जियोपॉलिटिक्स है। जियोपॉलिटिक्स में सारी गेम्स इतनी आसानी से नहीं होती जितनी आप लोगों को आज के दिन लग रही है। और अगर लग रही है तो 10 साल पहले की सरकार जो कांग्रेस सरकार थी वो क्यों नहीं कर पाई, तो आप कहोगे वो जी मूर्ख थे और ये इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट है कि दुनिया मूर्ख है। ऐसा नहीं है। कैलकुलेशन समझिए मामला है क्या। देखिए ये नक्शा है, अगर आप देखें तो Ajit Doval साहब सऊदी अरेबिया गए हैं, तो सऊदी अरेबिया की इस ट्रिप को हम इस मिडल ईस्ट से जोड़कर देखेंगे। इस मिडल ईस्ट में अगर आप देखते हैं तो जो सबसे बड़ी पावर्स यहां मौजूद है, एक तो तुर्की है, दूसरा ईरान है और तीसरा सऊदी अरेबिया है, जो इस मिडल ईस्ट में इस टाइम पर प्रेजेंट हैं। और ये सऊदी अरेबिया, इराक, कुवैत और जॉर्डन और लेबनान, इनसे जुड़ा हुआ मामला है। यानी यहां असलियत में ये तीनों बड़ी पावर्स अपना इन्फ्लुएंस यहां बनाकर रखने की कोशिश कर रही हैं, लड़ रही हैं, भिड़ रही हैं, धर्म के नाम पर, जैसे भी नाम पर। लेकिन हम इस चीज को भी यहां नहीं भूलेंगे, यहां हम इस चीज को भी बिल्कुल नहीं भूलेंगे कि यहां पर जो दूसरे प्लेयर्स हैं उन बड़े प्लेयर्स में यहां पर अमेरिका मौजूद है एक तरफ और चाइना मौजूद है यहां पर दूसरी तरफ। अमेरिका और यूरोप मिलकर अपना इन्फ्लुएंस कैसे भी करके यहां बनाए रखना चाहते हैं और चाइना जो है वो यहां अपने इन्फ्लुएंस को इस इलाके में बढ़ा रहा है। ठीक है, यहां पर एक बड़ा प्लेयर जो मौजूद है वो है इंडिया। अब समझिए, चाइना के पास इकोनॉमिक स्ट्रेंथ आज के दिन इतनी ज्यादा हो चुकी है कि पूरी दुनिया का वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड ये बन चुका है। यानी पूरी दुनिया आज के दिन जो सामान है वो चाइना से खरीद रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। अब इसकी वजह से, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ की वजह से आज के दिन लार्जेस्ट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स जो हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स जो हैं, वो चाइना के पास हैं और सबसे ज्यादा ट्रेड सरप्लस चाइना का है, यानी दुनिया में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करके जो इनकम होती है वो चाइना के पास है। इससे क्या है कि चाइना एक इकोनॉमिक सुपर पावर बन चुका है और उसके सामने आज के दिन अगर आप लोग देखेंगे एक इकोनॉमिक सुपर पावर बन चुका है। और आप अगर यहां खड़े होकर देखेंगे चाइना के मामले में तो एक चीज समझ में आएगी कि चाइना में इसके सामने अमेरिका जहां 27 ट्रिलियन डॉलर के डेट के अंदर फंसा हुआ है, पॉसिबली अमेरिका के पास, चाइना के पास 15 ट्रिलियन डॉलर का ट्रिलियन डॉलर का रिजर्व्ड अमाउंट है। और अपने इसी पैसे के दम पर belt and road initiative start किया, जिसके अंदर 71 कंट्रीज जो हैं वो जुड़े हुए हैं। अब सबसे बड़ी बात, चाइना ऑयल और गैस का भी बड़ा इंपोर्टर है। इसने रशिया से भी खूब भर भर के ऑयल लिया और इसने सऊदी अरेबिया और ईरान से भी भर भर कर ऑयल लिया। और अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज के जो बैन थे उनका चाइना के ऊपर कुछ खास असर नहीं पड़ा। नतीजा ये कि 71 कंट्रीज के ऊपर छोटी ही भले ही है, जो एक आ, क्या नाम है डोमिनेंस है वो इस्टेब्लिश हो चुका है। और कहीं ना कहीं ये 71 कंट्रीज जो हैं ये अमेरिका के पाले से निकलकर चाइना के पाले में जाती हुई नजर आ रही है। चाइना अपनी ताकत बढ़ा रहा है। पाकिस्तान एक सी सौ की फॉर्म में है, जहां एक तरफ अमेरिका अपनी ताकत को दोबारा से रिकैलिब्रेट पाकिस्तान में कर रहा है और दूसरी तरफ चाइना पाकिस्तान को इस तरीके से जाल में फंसा चुका है कि अमेरिका के पास ना तो रिसोर्सेज हैं ना ही आइडिया है पाकिस्तान को चाइना से के चंगुल से छुड़ा लेने के। चाइना म्यांमार के साथ भी कर चुका है, ऐसा ही कुछ चाइना श्रीलंका के साथ भी कर चुका है, नेपाल के साथ भी काफी कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। बांग्लादेश में अभी ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी बांग्लादेश के ऊपर दबाव पड़ रहा है।
ये जो ट्रेड रूट्स हैं चाइना के, इन ट्रेड रूट्स के ऊपर चाहे ओमान हो गया, चाहे जिबूती हो गया, चाहे यमन हो गया, चाहे सूडान हो गया, रशिया और अमेरिका, रशिया और चाइना की नेवल फोर्सेस निगरानी के लिए सही यहां पर मौजूद हैं। इसी ट्रेड रूट को अगर इधर देखते हैं तो भी इंडिया तब तो भी यहां पर मौजूद है, यहां ग्वादर की फॉर्म में मौजूद है। यानी चाइना का जो फुटप्रिंट है दुनिया के अलग-अलग इलाकों में लगातार बढ़ता जा रहा है। और सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक जो था, हालांकि मैं इस पे वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि मैं ये देखना चाहता था कि अभी तो बना दिया, क्योंकि सब शोर मचा रहे थे चाइना का मास्टर स्ट्रोक, चाइना का मास्टर स्ट्रोक, चाइना का मास्टर स्ट्रोक। भाई टाइम भी नहीं था और मैंने वीडियो जान के इसलिए भी नहीं बनाया क्योंकि मैं ये देखना चाहता था कि क्या सच में ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में दोस्ती हो गई है और क्या अमेरिका हाथ पे हाथ रख के बैठा रहेगा। अब ये असलियत में उसी का जवाब है। समझिए, चाइना का सबसे बड़ा डिप्लोमेटिक अचीवमेंट, मास्टर स्ट्रोक कहो, मार्वल कहो, वो क्या था? सऊदी अरेबिया और ईरान जो 1400 साल से आपस में इसलिए लड़ रहे हैं कि शिया और सुन्नी के मामले में, और उसके बाद शिया और सुन्नी के बाद बहुत सारे दूसरे रीजंस हैं जो सऊदी अरेबिया और ईरान लगातार लड़ रहे थे। चाइना ने इन दोनों के बीच में दोस्ती करवाकर यह दिखाया दुनिया को कि अमेरिका नहीं, अब यहां का रियल मास्टर मैं हूं। और इसमें कोई दो राय भी नहीं, क्योंकि अमेरिका की सऊदी अरेबिया से बहुत ज्यादा अच्छी नहीं बन रही है। क्योंकि ये जो बाइडन है, बाइडन की खास बात यह है कि ये ह्यूमन राइट्स के मामले में और दूसरे मामले में कहीं ना कहीं दोस्त दूसरे देशों को पोक उंगली करे रखता है, परेशान किए रखता है। और सऊदी अरेबिया भी उसी में से एक देश है जिसे जो बाइडन दे क्या नाम है ह्यूमन राइट्स के नाम पे परेशान कर रहा है। सऊदी अरेबिया को अल्टरनेट मिल गया चाइना के फॉर्म में, और सऊदी अरेबिया ने ईरान, इंडिया और टर्की की फॉरेन पॉलिसी में एक चीज समझ ली कि कैसे अब अमेरिका को बैलेंस किया जा सकता है। यानी अब सऊदी अरेबिया को भी समझ में आ गया कि अब अमेरिका इतना ज्यादा ताकतवर नहीं है जितना पहले था, और सऊदी अरेबिया अमेरिका और यूरोप पे इतना ज्यादा डिपेंडेंट नहीं है जितना पहले था। और सऊदी अरेबिया ये भी समझ चुका है कि यूरोप और अमेरिका पहले जैसे इकोनॉमिकली भी पावरफुल नहीं रहे जैसा कि उम्मीद की जा रही थी या जैसा कि लगता है। तो सऊदी अरेबिया ने भी एक बैलेंसिंग गेम खेलना शुरू किया, क्योंकि चाइना सबसे बड़ा इसका ऑयल और गैस का कस्टमर है, तो ऑब्वियस सी बात है चाइना ने कहा जी ईरान से दोस्ती कर लो, कहते कर लेते हैं, ला भाई करवा दे, दोनों ने हाथ मिला लिया।
अब सबसे ज़्यादा पंगेबाजी की कहां पर हुई? अमेरिका में, क्योंकि असलियत में सबसे ज़्यादा यूं कहिए कि धज्जियां उड़ी इज्जत की अमेरिका की कि इस इलाके में, क्योंकि अमेरिका की पकड़ यहां कमज़ोर होती हुई नजर आ रही है। अब अमेरिका एक बात और जानता है कि पैसे के मामले में और मार्केट के मामले में चाइना का मुकाबला अमेरिका खुद नहीं कर सकता, क्योंकि पहले अमेरिका सऊदी अरेबिया से तेल खरीदता था, अब अमेरिका ने खुद के तेल का प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से ना तो अमेरिका तेल खरीद रहा, उल्टे सऊदी अरेबिया का कॉम्पिटिटर बनकर उभर रहा है। सऊदी अरेबिया इससे भी चिढ़ रहा है, क्योंकि सऊदी अरेबिया चाहता है, इसीलिए जितना अमेरिका तेल का प्रोडक्शन बढ़ाता है, सऊदी अरेबिया उतना कम करके पेट्रोल की कीमतों को मेंटेन करने की, आर्टिफिशियली मेंटेन करने की कोशिश करता है। तो अमेरिका अभी भी सऊदी अरेबिया के अंदर अपना इन्फ्लुएंस बनाए रखना चाहता है और किसी तरीके से यहां पर अपनी पोजीशन को मजबूत किए रखना चाहता है। लेकिन अमेरिका सऊदी अरेबिया को मार्केट नहीं अवेलेबल करवा पा रहा। यहां पर सऊदी अरेबिया को नजर आता है इंडिया, कि इंडिया के पास असलियत में चाइना जितनी बड़ी नहीं तो चाइना के कंपैरेटिवली एक मार्केट मौजूद है जो ऑयल और गैस को इंपोर्ट करता है। यानी चाइना अगर सऊदी अरेबिया से ऑयल और गैस का सबसे बड़ा इंपोर्टर है तो दूसरा बड़ा इंपोर्टर जो है वो इंडिया है। यानी सऊदी अरेबिया इंडिया को भी इग्नोर नहीं करेगा, मिडल ईस्ट इंडिया को भी इग्नोर नहीं करेगा, ये पक्की बात है। दूसरा, इंडिया के पास ये पोटेंशियल भी है, जितना बड़ा मार्केट चाइना है उतना ही बड़ा मार्केट इंडिया भी है, पॉपुलेशन वाइज कम से कम कंजम्पशन या परचेजिंग पावर पैरिटी में पोटेंशियल है कि ये तेजी से तरक्की करेगा। तो मिडल ईस्ट इंडिया को भी इग्नोर नहीं कर सकता। और रही बात इंडिया की, तो इंडिया की अपनी एक परेशानी ये पाकिस्तान है कि इंडिया चाहेगा कि सेंट्रल एशिया और यूरोप तक बाय रोड एक लिंक पहुंच जाए, और पाकिस्तान के रहते ये पॉसिबल नहीं होगा। अब इसका मतलब ये कभी नहीं है कि पीओके तुम्हें मिल गया है। भाई पीओके के मिलने के लिए अभी बहुत तगड़ी मेहनत चाहिए होगी, और अगर वर्ल्ड वॉर नहीं होता तो मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं करता कि इंडिया पीओके पे कब्जा कर पाएगा, फ्रेंकली स्पीकिंग। अगर वर्ल्ड वॉर होता है और इस चाइना के ऊपर लगभग सारे European, America, Japan, Korea, Taiwan, Philippines, Indonesia, Malaysia, Thailand सारे के सारे चिपट पड़ते हैं, और किसी वियतनाम किसी भी तरीके से चाइना को धोने की कोशिश करते हैं और चाइना कुछ ज़्यादा ही फंस चुका होता है अपने ईस्टर्न बॉर्डर पे, तब इंडिया के पास एक ऑप्शन हो सकता है POK पर कब्जा करने का, वो भी तब जब चाइना से एक वॉर शुरू हो जाए। यहां POK का कोई लेना देना नहीं, इंडिया यहां से यूज करता है चाबहार पोर्ट, चाबहार पोर्ट से जाहिदान, तेहरान, तेहरान से एक पूरा मार्केट जो है वो डेवलप होता है कहां? Middle central Asian countries, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan और तुर्कमेनिस्तान। और दूसरा इसी रोड को फिर आर्मेनिया से, अजरबैजान से नहीं, आर्मेनिया से गुजारते हुए आ, जॉर्जिया और जॉर्जिया से रशिया, दूसरा जॉर्जिया से ब्लैक सी, ब्लैक सी से यूरोप के दूसरे देश। इंडिया इस नॉर्थ साउथ ट्रेड कॉरिडोर को डेवलप करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये ट्रेड कॉरिडोर डेवलप हो जाता है और इंडिया के ट्रेड रिलेशंस यूरोप, रशिया और ईरान के साथ ज्यादा बढ़ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं इंडिया की डिपेंडेंसी कहो या इंडिया के रिलेशंस कहो रशिया के साथ ज़्यादा बड़े होंगे। और ऐसे रिलेशंस अगर ज़्यादा डेवलप हो गए तो उसका अल्टरनेट, उससे कहीं ना कहीं रशिया को प्रेशर क्रिएट करने या रशिया को दबाने में समस्या होगी। इसलिए अमेरिका कोशिश करेगा कि इंडिया और ईरान की ये डील ना हो। दूसरी तरफ इंडिया को यूरोप मार्केट, यूरोपियन मार्केट जो रशिया से बड़ी है, रशिया से परचेजिंग के लिए कैपेसिटी ज़्यादा है और यूरोप के अंदर चाइना को काउंटर कर सकता है, ऐसा एक रोड और रेल लिंक इंडिया को अगर प्रोवाइड कर दिया जाए तो कैसा हो। नॉर्मली ये है कि यहां पर ट्रेड का जो वॉल्यूम है वो ज़्यादा है, भीड़ ज़्यादा है, सब चीज़ें। कोशिश की जा रही है कि सऊदी अरेबिया, खासकर अभी यूएई का मामला है, यूएई के बॉर्डर्स पर पोर्ट्स डेवलप करेगा। पोर्ट्स के साथ-साथ ज़्यादा से ज़्यादा बड़े शहरों को जोड़ने के लिए फ्रेट कॉरिडोर वाले लिंक्स को बनाएगा। अब फ्रेट कॉरिडोर के अगर लिंक्स डेवलप हो जाएंगे, रेलवे लिंक्स खासकर, तो इंडिया के पोर्ट से सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर, इन देशों के पोर्ट्स तक सामान पहुंचाया जाएगा। यहां से रेल वगैरह के थ्रू होते हुए इजराइल, हालांकि इजराइल अभी इस मीटिंग का हिस्सा नहीं है, या इजराइल तक के पोर्ट्स और यहां से मिडल ईस्ट या यूरोपियन कंट्रीज और अफ्रीकन कंट्रीज तक तेल पहुंचाया जा सकता, मतलब इंडियन गुड्स को पहुंचाया जा सकता है। यानी इंडिया की कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इससे दूसरा पार्ट क्या होगा, America, Europe, Japan, South Korea और इंडिया, ये सारे देश मिलकर चाइना का जो बहुत बड़ा एक very big volume of investment है थ्री ट्रिलियन डॉलर का, थ्री ट्रिलियन डॉलर का, और बहुत से तो कह रहे हैं एट ट्रिलियन डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट है दूसरे देशों के अंदर बीआरआई के मामले में, वो सारे के सारे उसको कैसे ना कैसे करके काउंटर किया जा सकता है। और जो चाइना डेट ट्रैप में फंसाता है उसकी जगह इंडिया वाले उनको डेवलप करके उन्हीं देशों को हैंड ओवर करके प्रोग्रेस के अंदर यानी तरक्की में भागीदार बनने की तैयारी करेंगे। ये एक प्लान है। इस प्लान में चाइना के इन्फ्लुएंस जो यहां बढ़ चुका है उसको उसी की भाषा में बेटर वे में काउंटर करने का एक तरीका है, चाइना को पटकनी देने का यहां पर तरीका है, या यूं कहें चाइना का जो इन्फ्लुएंस है वहां पर उस इन्फ्लुएंस को बढ़ाने का, अब उसको उसके बढ़ाने, उसके इन्फ्लुएंस को कम करने और अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने का एक बहुत तगड़ा प्लान है। यहां इसके साथ साथ इंडिया, अमेरिका, यूएई और इजराइल जो आई टू you to नाम का एक सम्मेलन बना रखा, मतलब एक ग्रुप बनाया है जिसे क्वाड, ईस्टर्न या वेस्टर्न क्वाड कहते कह, कहा गया। यहाँ सऊदी अरेबिया को जोड़ने की कोशिश की जाएगी, यहाँ पर ओमान को जोड़ने की कोशिश की जाएगी और ऐसे बहुत सारे दूसरे देशों को जोड़ने की कोशिश की जाएगी जो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मामले में चाइना के साथ भी चाहते हैं लेकिन चाइना से डरे हुए भी। तो असलियत में इन्हें इंडिया जैसी कंट्री की फॉर्म में एक अल्टरनेट मिलेगा और अगर ये अल्टरनेट मिलने में मतलब मिल गया और इस अल्टरनेट को देखने में कामयाब, मतलब ये अल्टरनेट कामयाब हुआ काम करने में, तो चाइना के इन्फ्लुएंस को इन सब जगहों पर रोका जा सकता है। और इंडिया अमेरिका मिलकर यही एफर्ट कर रहे हैं। जो थोड़े दिन पहले, अभी दो महीने पहले चाइना ने जो डील करवाई थी वो उसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट थी मिडल ईस्ट में। उसको काउंटर करने के लिए या उस इन्फ्लुएंस को कमज़ोर करने के लिए ये स्टेप लिया गया है। यहाँ इसीलिए Ajit Doval को भेजा गया है वहाँ पर। अब देखो Ajit Doval साहब गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पर सिक्योरिटी और दूसरी चीज़ों के लिए कुछ नहीं होगा, वहाँ पर इन चीज़ों के लिए भी बातचीत होगी। लेकिन क्या यह ग्रुप प्रिपेयर हो चुका है पूरी तरीके से? देखिए, इस इलाके में जब तक कि ऐसी किसी मीटिंग में इजराइल गायब है तब तक ये काम पूरा नहीं हुआ है, ये समझ लीजिएगा। अगर मीटिंग नहीं हुई है, मतलब Ajit Doval, मतलब अजीत इसमें इजराइल नहीं है, तो समझ लीजिए अभी काम पूरा नहीं हुआ है, बस शुरुआत भर है। आज नहीं तो कल यहाँ और देशों को जोड़ा जाएगा और चाइना के उस बीआरआई को काउंटर करने के लिए एक और कदम उठाया जाएगा। तो दोस्तों, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अच्छा हाँ, एक रिक्वेस्ट है यार कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी ये वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।